स्वागत है मेरे सभी प्यारे साथियों का एक प्यारी सी वीडियो के साथ आपके YouTube channel tech support India के परिवार के अंदर। तो मेरे सभी मित्र, आज की वीडियो में क्या बताने वाला हूं, तो ये बताने वाला हूं कि अगर आप न्यू इंस्टाग्राम ओपन किए हैं, अकाउंट बनाए हैं उसके अंदर, तो क्या होता है जब उसमें आप रील बनानी स्टार्ट कर देते हैं तो आप उसमें अर्न करना चाहते हैं, तो उसके लिए आपको पहले अपने जो इंस्टाग्राम अकाउंट होता है ना उसको प्रोफेशनल डैशबोर्ड के अंदर चेंज करना होता है, तभी आप उसके अंदर अपना बैंक अटैच कर सकते हैं। आप बोनस जो इंस्टाग्राम बोनस देता है ना आपको, उसका मज़ा ले सकते हैं। अन्यथा अगर आप प्रोफेशनल डैशबोर्ड में चेंज नहीं करेंगे तो आप जो इंस्टाग्राम की स्कीम होते हैं, नए नए जो गिफ्ट मिलते हैं या कोई भी चीज़ आती है उसका क्या है, एंजॉय नहीं ले सकते। तो चलिए आज की वीडियो में मैं बताने वाला हूं कि आप अपने इंस्टाग्राम को प्रोफेशनल डैशबोर्ड के अंदर कैसे आ, क्या करेंगे, चेंज करेंगे। चलिए साइड में हमारी स्क्रीन जो है वो स्टार्ट हो चुकी है और इस स्क्रीन को आप फॉलो करते रहिए और फॉलो करके अपना जो इंस्टाग्राम है उसको प्रोफेशनल डैशबोर्ड के अंदर चेंज कर लीजिए। तो उसके लिए हमें पहले इंस्टाग्राम के ऊपर जाना होगा। इंस्टाग्राम के ऊपर जाने के बाद में तो ये हमारा पहला इंटरफेस होता है। उसके बाद में सिंपल आपको अकाउंट वाले ऑप्शन पर क्लिक करना होगा। ठीक है, यहाँ पर देखिए प्रोफाइल वाले ऑप्शन पर, सॉरी प्रोफाइल वाले ऑप्शन पर क्लिक करना होगा। और प्रोफाइल वाले ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद में आपको क्या करना होगा, एडिट प्रोफाइल वाला ऑप्शन दिख रहा है ना आपको कि यहाँ पर ये एडिट प्रोफाइल, तो एडिट प्रोफाइल वाले ऑप्शन पर आपको क्या करना होगा, क्लिक करना होगा। तो एडिट वाले ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद में थोड़ा सा आपको नीचे आना है और नीचे आने के बाद में आप यहाँ पर देख रहे होंगे स्विच टू प्रोफेशनल अकाउंट। ठीक है, आपको इस पर सिंपल क्लिक करना होगा। तो चलिए मैं यहाँ पर इस पर क्लिक कर देता हूँ और यहाँ पर मुझे कंटिन्यू तीन से चार बार आपको कंटिन्यू मांगेगा तो कंटिन्यू कर देना है आपको। उसके बाद में यहाँ पर आपकी क्या कैटेगरी है, तो चलिए मैं यहाँ पर एक आ, मैं जो है मैं डिजिटल क्रिएटर हूँ, एक वीडियो क्रिएट करता हूँ, लिपसिंग करता हूँ, तो वो डिजिटल कैटेगरी के अंदर आप रख सकते हैं। तो मैं एक डिजिटल क्रिएटर हूँ और उसके बाद में यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे कि डिस्प्ले ऑन प्रोफाइल, मतलब आपने जो कैटेगरी रखी है या इसको आप डिस्प्ले के ऊपर शो करना चाहते हैं, यस हम इसको शो करना चाहते हैं तो इसको आप ऑन कर देंगे। उसके बाद में नीचे डन वाला ऑप्शन है ना, इस पर आपको क्लिक कर देना है। तो क्लिक करने के बाद में जस्ट आपको जैसे जैसे दस सेकेंड रुकना होगा, ज़्यादा से ज़्यादा आप बीस सेकेंड रुक जाएंगे। उसके बाद में क्या है, आ, ये इंटरेक्शन देगा, आपको बताएगा कि आप प्रोफेशनल एक्सपोर्ट के लिए आप रेडी हैं या नहीं हैं। तो चलिए अभी आपको दो ऑप्शन यहाँ पर देखने को मिले होंगे, एक क्रिएटर और एक बिजनेस। तो हम क्या है, कोई बिजनेस नहीं है हमारा इंस्टाग्राम के ऊपर कोई बिजनेस कैटेगरी नहीं है, मतलब हम कोई बिजनेस नहीं करते, ओनली हम अपनी वीडियो बनाते हैं, मतलब हम एक तरीके से क्रिएटर हैं। तो हमें क्रिएटर ही रहने देना है और क्रिएटर रहने के बाद में हमें नेक्स्ट कर लेना है। और नेक्स्ट करने के बाद में और उसके बाद में देखिए यहाँ पर ये ओके कर लेंगे और ओके करने के बाद में आपको कंटिन्यू रखना है। कंटिन्यू रखने के बाद में देखिए हमारा जो अब इंस्टाग्राम जो अकाउंट है ना वो क्या हो चुका है, देखिए यहाँ पर ये पूरा इन्फॉर्मेशन आ गया है इनका, इनको थोड़ा सा और फिनिशिंग ऐड। अब यहाँ पर ये फिनिश हो चुका है हमारा। फिनिश करने के बाद में हम अब यहाँ पर चेक करेंगे कि जो हमारा इंस्टाग्राम है वो प्रोफेशनल एक्सपोर्ट के अंदर आ, हो चुका है या नहीं हो चुका है। तो चलिए अब यहाँ पर क्या है, देखिए सेटअप योर प्रोफेशनल अकाउंट। तो इसके लिए क्या है, पूरा का पूरा इन्फॉर्मेशन यहाँ पर दिया हुआ है। अपनी थोड़ी सी का जो इन्फॉर्मेशन है उसको कंप्लीट कर लेंगे। तो इसके लिए क्या करेंगे, हम बाद में कर लेंगे, ठीक है। तो अब यहाँ पर आप यहाँ पर देख पाएंगे, मैं थोड़ा सा रिफ़्रेश करता हूँ और रिफ़्रेश करने के बाद में अपनी प्रोफाइल वाले ऑप्शन पे थोड़ा दोबारा से जाता हूँ और दोबारा से जाने के बाद में आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे आपको एक ऑप्शन नया मिला होगा बिल्कुल जस्ट अभी, प्रोफेशनल डैशबोर्ड। मतलब अब आप जब वीडियो बनाएंगे वो क्या होगा, अगर वायरल जाएगा तो उसके थ्रू आप बोनस भी ले सकते हैं, गिफ्ट भी ले सकते हैं, ठीक है। जब तक आप प्रोफेशनल डैशबोर्ड ओपन नहीं करोगे तब तक आप कोई भी इंजॉय या इसका फ़ायदा नहीं उठा सकते हैं। तो आज की वीडियो में मैंने बताया है कि प्रोफेशनल डैशबोर्ड में कैसे चेंज करना है अपने इंस्टाग्राम अकाउंट को। तो चलिए मिलते हैं एक और अच्छी वीडियो के साथ। जय हिंद, जय भारत।